Hello friends, अगर आप हैं UPSC, Bpsc या किसी अन्य state pcs exam के अभ्यर्थी तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट video होने वाला है। Friends, इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 16 महाजनपदों के बारे में और उसको याद करने का एक ट्रिक भी हम लोग देखने वाले हैं और बात करने वाले हैं कि वर्तमान क्षेत्र में यह कहाँ पर मौजूद है और उस समय उसकी राजधानी कहाँ हुआ करती थी। तो सबसे पहले हमको इसकी जानकारी एक बौद्धिस्ट टेस्ट टेक्स्ट अंगुत्तर निकाय से होती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ मैंने दर्ज किया है। इसकी जानकारी हमें बौद्ध बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से प्राप्त होती है। एक नंबर में आप देख पा रहे हैं यहाँ महाजनपद है, उसकी राजधानी और क्षेत्र यानी आधुनिक नाम है। तो एक नंबर में आप देख पा रहे हैं अंग है, तो इसकी राजधानी है आपका चंपा और इसका क्षेत्र है आपका भागलपुर मुंगेर, जो कि बिहार का एक इलाका है। दूसरा है आपका मगध, जो गिरिब्रिज या राजगिरी है, जिसका पटना, गया और बिहार है। सबसे पहले हम सबको पढ़ने वाले हैं, उसके बाद इसके ट्रिक को भी देखने वाले हैं। तीसरा है आपका काशी, काशी जो कि जिसकी राजधानी वाराणसी हुआ कर सकती वा, वाराणसी हुआ करती थी और इसकी वाराणसी के आसपास का क्षेत्र पड़ता है इसके आधुनिक क्षेत्र में और इसकी ये, ये अभी पड़ता है आपके उत्तर प्रदेश में। दूसरा चौथा है आपका वत्स, इसकी राजधानी कौशाम्बी हुआ करती थी और ये इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र है, ये भी आपके उत्तर प्रदेश में पड़ता है। पांचवा है आपका वज्जी, ये है आपका वैशाली विदेह या मिथिला, इसमें आपका वैशाली, मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के आसपास का क्षेत्र इसमें पड़ता है। अब आपसे अगर आप Bpsc के एस्पिरेंट हो तो आपसे इस तरीके से सवाल पूछ दिया जाएगा कि इनमें से किन महाजनपद जो कि अभी वर्तमान बिहार में पड़ता है, तो इसका आपका यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपका अंग है और मगध है और आपका वज्जी, ये तीनों क्या है आपके बिहार का ही बिहार का ही एक इलाका है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें छः नंबर पर तो यहाँ पर कौशल है जो श्रावस्ती है, जिसका फैज़ाबाद, गोंडा, बहराइच, ये भी आपके उत्तर प्रदेश का ही एक इलाका है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं सात नंबर में अवंती है, ये उज्जैन है, महिष्मती है, ये मालवा, ये मध्य प्रदेश का इलाका है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं मल्ल है, ये कुशावती है, ये देवरिया, बस्ती, गोरखपुर, ये भी उत्तर प्रदेश का आपका इलाका है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं पंचाल है, ये आपका अहि अहिछत्र, कामपिल्ले, बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद, ये भी उत्तर प्रदेश का आप देख पा रहे हैं। उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े दसवें नंबर वाले महाजनपद में तो आप देख पा रहे हैं दसवां नंबर है आपका चेदी और इसकी राजधानी है शक्तिमती और इसका क्षेत्र यानी आधुनिक स्थान है बुंदेलखंड, ये भी आपका क्या है उत्तर प्रदेश का आपका इलाका है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं कुरु, जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ हुआ करती थी और ये आधुनिक दिल्ली, मेरठ एवं हरियाणा के कुछ क्षेत्र इसमें आते हैं। उसके बाद है आपका मत्स्य, इसकी राजधानी विराटनगर हो विराटनगर थी और ये इसका क्षेत्र है जयपुर, अलवर, भरतपुर, राजस्थान के आसपास का क्षेत्र इसमें आया करता था। उसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कंबोज है, तो कंबोज में आपका हाटक होगा, इसमें राजौरी एवं हजारा क्षेत्र है। उसके बाद आपका सूरसेन है, जिसकी राजधानी मथुरा हुआ करती थी और ये इसमें आप देख पा रहे हैं मथुरा, ये उत्तर प्रदेश है। उसके बाद है आपका अश्मक, अश्मक ये आपका पोटली पोतन गोदावरी नदी का क्षेत्र, दक्षिण भारत का एक एकमात्र जनपद। उसके बाद आप गा, गांधार देख पर देख सकते हैं तो ये आपकी इसकी राजधानी तक्षशिला थी। इसमें रावलपिंडी और पेशावर के क्षेत्र आते थे जो अभी आपके वर्तमान पाकिस्तान में मौजूद है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इसमें आपका जो मैक्सिमम आपका अगर महाजनपद की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा महाजनपद जनपद आपके उत्तर प्रदेश में थी। और इस तरीके के सवाल भी आपके यूपीएससी, Bpsc व अन्य state pcs के एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। तो Friends यहीं पर हमारा video समाप्त होता है। अगर आपको ये पसंद आया तो इसे आप ज़रूर लाइक करें और इस video को अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए जो आपके यूपीएससी, Bpsc या किसी अन्य state pcs exam में हेल्प करेंगे तो इसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं। Thank you very much. मिलते हैं अगले video में। God bless you all.